हेलो डियर स्टुडेंट, स्टुडेंट आज की थियूरम है, मैंने इससे पहले वेक्टर स्पेस बढ़ाया और उसकी एक रेटिड अक्जम्पल बताई, अब उसके बाद नेक्स टैप में आती है थियूरम, जिसमें कह रहा है वो प्रूव तैट एवरी फिल्ड इस आ वेक् मतलब एक पर एक वेक्टर स्पेस है तने वेक्टर स्फबेस ही वेक्टर स्पेस है, असके फेसं और अग्या को जुछ वेक्टर स्पेस है, इस पर उस फिल्ड एफ पे, अब इदर क्या बताना है इदर ये है कि हर every field is a vector space our itself का मत्त भी है कि इदर वो जो कोई vector हम भी ले रहे ना इदर वो vector f होगा मतलब f पर f ही vector space है मतलब एक field पे field f के उपर वो field f खुद क्या बनाएगा vector space भी बनाएगा तो अधिये हम प्रूफ करते हैं कि कैसे बनाता है वेक्टर स्पेस के ऊपर फिल्ड कैसे वेक्टर स्पेस बनाता है मान देते हैं let f प्लस is a field शेकर स्टुरेंट इसका मदो दिये हुआ कि f जो है जो फिल्ड जो है वो दो दो बाइनरी ओपरेशन पे मतलब ब्लस बाइनरी ओपरेशन पे और मल्टिप्लीकेशन ओपरेशन पे वो क्या है एक field है अधिशन पे और मल्टिप्लाइकरिशन पे भी की definition पता ना आपको कि कामुटेटिम रिंग विड यूटी का क्या मतलब है कि वो addition for addition के respect में abelion होगा ठीक है addition के respect में वो abelion होगा और कमूटेटिव और multiplication के case में वो commutative भी होगा मतलब distributive law भी hold करेगा और हर एक का मतलब हर एक non-zero elements के लिए उसका multiplicative universe भी exist करेगा तो यह field की definition है यह आप पिछले semester में पढ़ चुके हो जिसको नहीं समझ आती वो पिछले lecture की जो मेरी वीडियो है मतलब पिछले साल की जो पिछले semester में आपने पड़ी वो वीडियो मेरी देख ले आपको field समझ आ जाएगा के field क्या है अब इदर हम field के बारे में discussing करेंगे मैंने बता दिया field क्या चीज़े मैं इदर field की प्रॉप्टी लिख दूँगा दुबारा से इसको प्रूफ करने के दिए मुझे प्रॉप्टी की जूर्ट पड़ेगी तभी मैं इसकी प्रॉप्टी लिख दूँगा आपको revise भी हो जाएगा के field क्या है महां लेते हैं f plus dot के respect में क्या है ये field है अब field है तो that is मैं लिख लेता हूं प्रॉप्टी की that is इसका मतलब यह है कि पहली प्रॉप्टी वो क्या करेगा के f plus के respect में वो field क्या होगा अबीडियर ग्रूप होगा भी एंड अबीडियर ग्रूप के लिए पांच प्रॉप्टी साइस्वाई करेगा अब दूसरी f dot के respect में क्या होगा semi semi group होगा semi group के जगा पर semi abilion group लिखने ताके हमें एक property कम लिखने पड़ेगी क्यों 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 होगा ही सेमी ही मिल्टक में घृक का मतलब होता है जिसमें दो जीयों अपको प 주는 से ने साथे स्वाय करती एक कॉमूटेटिव के एक सोचेट इफ वस्केस करती ओर एक क्या होता है ड़िट स साथ창 कि एक एक एस्टूष्या ये प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी लेकिन इसने डिख रहा हूं क्योंकि एक और प्रॉपर्टी काम हो जाएगी कि मल्टीप्लाइकेशिन के केस्ट में कमूट रीटरिव भी सैटिस्फाइग करेंगी तो इसलिए मैं इन तीनों को मिला कि एक ही पॉइंट दिख रहा हूं कि एक प्रॉप्टी फिल्ड की यह होती है एक पहरे वादी अब तीसरे नंबर वादी प्रॉप्टी यह होती है इसमें यूनिट के लिए यूनिट एलिमिंट का मत्ब्स मल्टी प्रॉप्टी इसमें वाद रखनें और उसे को और हम यूनिट इलिमिंट भी गहते है अब फौर्थ प्रॉप्ट्टी इसका होती है कि every non-zero element जो अभी मैंने आपको definition बताया every non-zero element every non-zero element of f has its multiplicative inverse कि हर एक non-zero element f का उसका क्या होता है multiplicative inverse होता है f के अंदर in f अब फिफ्ट प्रॉपटी होती है इस्टूब्यूटी वाली के alpha into beta plus alpha into gamma for all alpha beta gamma belongs to f यह होगा left distribution ला और इसी से हम right distribution ला भी लिख सकते हैं मतलब alpha into beta plus gamma लिको या beta plus gamma into alpha लिको एक एक इसल टाएगा लगा चीड़े स्टूट्ट तो यह होगी इन्हें हम field की 11 properties होती है total 11 properties अब total 11 होगी है इसमें abilion group का मदब 5 property होगी semi abilion group का मदब 3 property होगी पांच होती है आठ आठ और एक दो तेन property है तो आठ होती है ग्यारा property total होगी और उन ती सारू प्याप्टी को मैंने इस तरीके से दिख लिए आपको इसके प्रूफ प्रूफ में करने के लिए प्रूफ करने के लिए आपको यह property लिखनी पड़ेगी कि अगर F प्लस के respect में और multiplication के respect में field है तो उस case में field की यह property वो satisfy करेगा ठीक है तो अब हमें यह बताना है we have to show that कि F is a vector space अबर F कि F vector space है F के अंतर ही मतलब F खुद एक vector space बना रहा F के ऊपर तो अब देखिये इसका proof देखे श्रुएंट लिखे श्रुएंट लिखेंगे we have to we have to prove we have to show that we have to show that F is a vector space अब पहली property for this इसके लिए हमें पहली property क्या है F प्लस के respect में क्या होना चाहिए पहला चाहिए तो बेट लिखें है ना यह टो प्लस के respect में क्या है इस फीएंट अपी न क्या है यह पी एद आफिए पहली प्रॉप्टि वेक्टर स्पेस की कहती ना मैंने वेक्टर पर स्पेस आपको बढ़ाया है तो आपड़िटर स्पेस की डेफिनीशन देखें और क् से क्रीर यसे हैंक डिशलय से प्लस फील्स से क्लीर हो संबता जेसित क्वाइगा कि अगरा सब्स भी एन स्टेटमिंट है सबस्ते क्था सब्सक्राइब ड्याइव अब द्रूप होता है पहली यौहीग है लिखनी है वाइन टू ठी स्टेट्मेंट में अब इससे उपर कब लिखी वापको प्रूफ में लिखनी है वाइन टू ठी स्टैप लेकर तो अप लिख लोगे क्लियर ली अफ यह अफ है इसको पूर करने की जुरूट नहीं यह गिवन है तुसरी पॉर्ट दूसरे में वेक्टर स्पेस, दूसरे प्रॉप्टी वेक्टर स्पेस के लिए क्या आती है कि स्केलर मल्टिप्लाइकेशन स्केलर मल्टिप्लाइकेशन वाई वेक्टर स्पेस की प्रॉप्टी लिखाऊ में स्केलर मल्टिप्लाइकेशन डिस्ट्रिबूशन with respect to vector addition addition के case में वो क्या है multiplication distribution with respect to addition मतलब let alpha belongs to f माल लेते हैं alpha f में है और x y b क्या है तुमें भाई देखो न हमने field पे ही मतलब हमने बताना है कि field पे field खुद vector space बना रहा है इदर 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 जो set vector लेते हैं हम set V लेते न इदर set V भी f है और field खुद f है इद मेंज alpha bf के अंदर और xy भी f के अंदर होगा तो it means this implies हम लिग सकते हैं alpha of x plus y which is equal to alpha x plus alpha y यह multiplication के case में होगा with respect to addition just multiplier भी है with respect to addition alpha and 2 x plus alpha and 2 y विज्वे कोस्वे में भी आप लिख सकते हो from statement 5th by 5th statement से मैंने आप दो नहीं बता है कि alpha and 2 beta plus gamma जो होता है alpha beta plus alpha and 2 beta plus alpha and 2 gamma होता है तो आपने scalar multiplication के लिए भी जो vector के scalar multiplication की property है उसके लिए भी हमें from statement 5th से यह जीज़ पता लग रहा है means alpha of x plus y जो है वो alpha x plus alpha y हो जाएगा by the statement fifth by the property of fifth जो अभी मैंने आप उपर आपको पुर्वाई ठीक आप लिख सकते हो from statement fifth से ये चीज ये property भी satisfy कर जाएगी ठीक अब तीसरी property vector space की है अब देखे स्टोडेंट ये प्रेशान नहीं होना है ये ऐसा ही है मैथ ही ऐसा है इसमें ऐसे ही प्रूफ करने पड़ते हैं तो उसके बाद अब हम mathematician तो है नहीं कि आपको practically हर चीज़ बता दें कि कौन सी चीज़ कैसे है प्रेक्टिकली में कुछ दिखा नहीं सकता आपको तो आप लोगों को सीखना है कि कैसे कैसे से ब्राप्ट किbec साटिस्वाई करती है थीक तो पहली दोसले सट्वाई कि यह से परेडिस क्या मन्र अग्ला लिकले एलफा बिलाउंगस टू अलफा एकस पिलांगस टो एफ पीशह पिलांगस टू एफ उटा है इस प्राप्टीक करना में सकेंडर इसपेंडिकेशन distribution with respect to field addition तो इस case में क्या होगा alpha plus beta into x जो होता है alpha x plus beta x तो यह भी from statement फिफ्ट से यह property भी satisfy हो जाती है इसको भी आप देख सकते हो from statement फिट अब उसके बाद fourth property आती है इसकी देखे सारी property satisfy हो जाएंगी उसके बाद अगे next property आती है scalar multiplication associative by field field element या field multiplication आप कह सकते field elements multiplication मतलब आप ऐसे लिखोगे scalar multiplication associative by field ठीक है by field multiplication पिछे था by field addition इधर है by field multiplication तो उस case में भी let alpha belongs to f and x in f अगर मान लेते हैं f के अंदर alpha बिटा बिटा बिजांग कर रहे हैं वो दूसरे f के अंदर दूसरे set के अंदर x बिलांग कर रहे हैं तो उस case में alpha into beta into x जो है वो इसके बरापर हो जाता alpha into beta into x के बरापर तो from statement third से स्टेट्मेंट से स्टेट्मेंट से स्टेट्मेंट से यह चीज़ क्लीर हो रही है कि second मैंने क्या बोला था तो नहीं कह सकते हैं इसको लेकिन एस्टेट्मेंट से स्टेट्मेंट से कर रहे हैं तो इस चीज़ की रिजन लिख सकते हो कि from statement third या सदी from statement second अब लिख लोगे from statement second अब उसके बाद लॉस्ट प्राप्टी बज़ती है वेक्टर स्पेस की के field has unit element को field का क्या होना चाहिए unit element होना चाहिए यह प्रॉपर्टी field has unit element तो unit element के लिए देखिए such as one into x which is equal to x या x into one which is equal to x for all x belongs to f ठीक तो यह from statement किस से है यह from statement third से हमें पता लग रहा है है कि एफ जो है वो क्या है multiply के टिव सरी एफ जो है वो थर्ड स्टेट्मेंट मेंने का बूले थी एफ हैस यूनिट element तो थर्ड स्टेट्मेंट से हमें पता लग रहा है कि एफ हैस यूनिट element का मतलब यह है कि one into x equal to x मदा one is the unit element of f तो फ्रॉम स्टेट्मेंट के लिए फार से यह ब्रोक्तिब जर्ट कर रहा है तो हम लिख सकते हैं हैंस every field makes vector space our itself इसके बाद देख अप क्या लिखोगें कि एक तुए फील्ड आपने आप पर क्या है बेक्टर स्पेस भी बनाता है इस तरीके से वेक्टर स्पेस हर एक फील्ड हर एक फील्ड पर वेक्टर स्पेस मतलब कोई स्टिक पीए तो इसके बाद थियूरम और भी एक दो है इंपोर्टन वह भी हम डिसकस करेंगे और एक्सराइस के कोशन भी हम करेंगे इंशालह कल से तो फिर पहले पहले एक्सराइस में ऐसा कुछ ठीक है ना जो पहला ये वेक्टर स्पेस वाला टोपापिक है ना तो वेक्टर स्पेस में यही कुछ है बस सिर्फ एक्टर स्पेस की deep inition समझो वेक्टर स्पेस की प्राप्टी समझो क्या-क्या प्रूफ करणा हमें बस वही चीजहini दिखा दो ओदर और और कुछ नहीं करना आपने बस जो जो प्रॉप्टी वेक्टर स्पेस की हैं उसी प्रॉप्टी को शो कर दो आप तो आपको हर एक कोशन प्रॉफ हो जाएगा जब हम कोशन करेंगे आपको समझा जाएगी किस तरीके से हम लोग प्रॉफ करते हैं ठीक स्टुएंट तो ओके करते हैं ग्रॉब